हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल technical update में। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि barc stipendiary trainee category one में जो वैकेंसी आया है उसके रिगार्ड में Cut Off के बारे में और इसका प्रीवियस ईयर का Cut Off कितना गया था, सभी कुछ इसमें डिटेल से यहाँ पर देख सकते हैं। लिस्ट को डाउनलोड किया हुआ जो कि barc के ऑफिशियल वेबसाइट से ये डाउनलोड किया हुआ है। यहाँ पर डिटेल से मेंशन कर दिया गया है। एडवर्टाइजमेंट 2021 के रिगार्ड में ये जो लिस्ट रखा गया है, यहाँ पर सभी कुछ डिटेल से मेंशन किया हुआ है। तो सबसे पहले यहाँ पर देख सकते हैं ब्रांच वाइज मेंशन किया हुआ है। नंबर ऑफ पोस्ट एडवर्टाइज मतलब कितना वैकेंसी निकाला गया था। टोटल वैकेंसी इलेक्ट्रिकल के लिए दो, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंस्ट्रूमेंटेशन में थ्री, मैकेनिकल में टू, केमिकल में थ्री, केमिस्ट्री में वन देख सकते हैं। और यहाँ पर देख सकते हैं कितने कैंडिडेट्स ने अप्लाई किया था, तो उसका भी यहाँ पर नंबर मेंशन कर दिया गया है। इसके साथ यहाँ पर देख सकते हैं कितने लोग को शॉर्टलिस्ट किया गया था स्क्रीनिंग टेस्ट के लिए। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं कितने लोग स्क्रीनिंग टेस्ट में अपीयर हुए थे, उसका भी यहाँ पर लिस्ट सारा ब्यौरा मेंशन किया हुआ है। फर्दर यहाँ पर उसके बाद देख सकते हैं कितने लोग स्क्रीनिंग टेस्ट में क्वालिफाई हुए थे, तो ब्रांच वाइज इसका लिस्ट मेंशन किया हुआ है। कितने कैंडिडेट्स को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन एंड इंटरव्यू के लिए शॉर्टलिस्ट किया गया था। फर्दर यहाँ पर देख सकते हैं कितने कैंडिडेट ने इंटरव्यू और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन को अटेंड किया था। इसी के हिसाब से यहाँ पर देख सकते हैं लिस्ट का ब्यौरा तैयार किया गया है, जो कि barc के ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको मिल जाए। Cut off मार्क्स की बात करें तो सबसे पहले यहाँ पर मेंशन किया हुआ है इलेक्ट्रिकल वालों के लिए कैटेगरी वन में एससी कैंडिडेट के लिए सेवेंटी परसेंट, एस टी में कोई वैकेंसी नहीं था इसलिए इसका Cut Off नहीं है। ओबीसी में भी कोई वैकेंसी नहीं था इसलिए इसका Cut Off नहीं मेंशन किया हुआ है। यूआर कैटेगरी में देख सकते हैं सेवेंटी नाइन परसेंट, एससी में फोर्टी फाइव परसेंट। टोटल यहाँ पर इंटरव्यू की बात करें तो इंटरव्यू में यहाँ पर देख सकते हैं यूआर कैटेगरी में 72 परसेंट है। इसी प्रकार से यहाँ पर देख सकते हैं इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंस्ट्रूमेंटेशन में एसटी कैंडिडेट का यहाँ पर इसका स्क्रीनिंग टेस्ट का यहाँ पर Cut Off मेंशन किया हुआ है। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं फर्दर इंटरव्यू का Cut Off मेंशन किया हुआ है। इसी के अनुसार आप देख सकते हैं मैकेनिकल वालों के लिए एसटी में 67.5 और जनरल कैटेगरी के लिए 73 और देख सकते हैं यहाँ पर इंटरव्यू का एसटी कैटेगरी में 60 परसेंट और जनरल कैटेगरी के लिए 73 परसेंट। इसके साथ यहाँ पर देख सकते हैं केमिकल का Cut Off, केमिस्ट्री का Cut Off, सभी कुछ यहाँ पर डिटेल से बाइफरकेट किया हुआ है। आप अपने हिसाब से इसको डिटेल से रीड कर सकते हैं। ये मैं अपने टेलीग्राम पर अपलोड कर दूंगा। इसके साथ ही यहाँ पर देख सकते हैं सिलेक्टेड कैंडिडेट का नाम भी मेंशन कर दिया गया है। फर्दर मैं बता दूं इसका जो Cut Off रहने वाला है पिछले 2021 के वैकेंसी के कंपेयर में कम रहने वाला है, क्योंकि पिछले साल यदि मैं वैकेंसी के बारे में बात करूं एक दो इसी तरह से वैकेंसी था, लेकिन इस बार जो वैकेंसी है काफ़ी बल्क में रखा गया है, सौ दो सौ है। और ख़ास करके मैं मैकेनिकल वालों के लिए बात करूँ तो यहाँ पर देख सकते हैं पिछले साल में यहाँ पर रखा गया था दो वैकेंसी और इस बार तीन सौ इकतालीस पोस्ट के लिए मैकेनिकल के लिए वैकेंसी है। और इसी प्रकार से सारे ब्रांचेज में काफ़ी अच्छा खासा मास में वैकेंसी रखा गया है, इसलिए जो Cut Off का जो क्राइटेरिया है थोड़ा पिछले साल के कंपेयर में मॉडरेट रह सकता है। और यहाँ पर देख सकते हैं कितने कैंडिडेट्स को स्क्रीनिंग टेस्ट के बाद इंटरव्यू के लिए कॉल किया जाता है, तो किसी में पाँच गुना, किसी में सात गुना और किसी में आठ गुना, इसी प्रकार से बाइफरकेट किया हुआ है। तो आपका जो लेवल रहने वाला है पिछले साल के कंपेयर में काफ़ी मॉडरेट रहने वाला है और इस साल भी काफ़ी कम Cut Off जाएगा पिछले साल के कंपेयर में। तो आशा करता हूँ कि आपको सही जानकारी मिली होगी। इसी प्रकार का जानकारी प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेट कर ले एंड बेहतर एक्सपीरियंस के लिए हमारे टेलीग्राम एंड व्हाट्सएप ग्रुप से जरूर से जरूर जुड़ जाए। और इस लिस्ट को मैं अपने टेलीग्राम पर अपलोड कर दूंगा, आप वहां से डिटेल से देख सकते हैं।